दिल्ली पुलिस की साइबर सेल ने फर्जी नाम से सोशल मीडिया अकाउंट बनाकर 50 से अधिक महिलाओं एवं लड़कियों को परेशान करने एवं उनकी तस्वीरों से छेड़छाड़ करने के आरोप में हरियाणा के फरीदाबाद से एक 19 साल के युवक को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी रहीम खान ने आठवीं कक्षा तक पढ़ाई की है और तस्वीरों से छेड़छाड़ करने में सक्षम कई मोबाइल ऐप का इस्तेमाल करता है। पुलिस ने बताया कि आरोपी ने विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर करीब 50 लड़कियों एवं महिलाओं का उत्पीड़न किया है। आरोप है कि रहीम खान महिला की फर्जी पहचान के जरिए इन महिलाओं एवं लड़कियों को अश्लील संदेश भेजता था, यहां तक कि वह नाबालिग बच्चियों को भी उनकी तस्वीर से छेड़छाड़ कर निशाना बनाता था। पुलिस ने बताया कि रहीम को दिल्ली के आरके पुरम थाने में एक पीड़िता द्वारा मंगलवार को दर्ज कराई गई शिकायत के आधार पर गिरफ्तार किया गया है। शिकायतकर्ता के मुताबिक Instagram पर सीएच_रही खान सात सौ छियासी आईडी से उसकी छेड़छाड़ की गई तस्वीर भेजी जा रही है और नग्न तस्वीरों की मांग की जा रही है। डीसीपी साउथ वेस्ट इंगित प्रताप सिंह ने बताया कि प्रौद्योगिकी आधारित जांच एवं Instagram से मिली जानकारी के आधार पर साउथ वेस्ट जिले की पुलिस की साइबर सेल ने आरोपी के ठिकाने का पता लगाया और फरीदाबाद के उसके घर से गिरफ्तार कर लिया। डीसीपी ने बताया कि पूछताछ के दौरान रहीम खान ने स्वीकार किया है कि वह अपराध में शामिल रहा है और निजी संतुष्टि के लिए पूरे देश में करीब 50 लड़कियों एवं महिलाओं को निशाना बना चुका है। पुलिस ने अपराध साबित करने वाले सबूत जैसे चैट की जानकारी, वीडियो क्लिप एवं विभिन्न महिलाओं की तस्वीर रहीम खान के मोबाइल फोन से बरामद कर ली है। पुलिस ने कहा कि मामले में आगे की जांच की जा रही है और अन्य पीड़ितों से भी संपर्क करने की कोशिश की जा रही है। SANSANI OF INDIA network crime से जुड़े वीडियो देखने के लिए हमारे SANSANI OF INDIA YouTube channel को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करना ना भूलें।